कि एक समय था जहाँ पे यदि बात किया जाए विशेश्वर ओझा जी की या फिर भूवर ओझा जी की, तो आप लोगों के नाम से जो अच्छे अच्छे गुंडे तबके के जो लोग थे, कहीं ना कहीं पसीना छूट जाता था आप लोगों के नाम से। लेकिन आजकल देखा जा रहा है कि बिल्कुल ही शालीन स्वभाव के, एकदम बिल्कुल समाज में अपनी रुचि, तमाम चीज़ों को छोड़ छाड़ के एक अलग आप लोगों ने अपना क्षेत्र ही अलग बना दिया है। तो कैसे इस तरह का बदलाव का कारण, इस तरह का बदलाव कैसे?
कैसे मन कितने चेहरे हैं जो बताएँगे तो उसमें उनके भी सगे संबंधी हैं जो चुनाव लड़ी थी मेरी भाभी, उनके खास के रिश्तेदार को भी मैंने इलाज कराया और उसको पाँच लाख रुपया अनुदान मंगल पांडे जी से मिल करके हमने दिलवाया, बोन मैरो का ट्रांसप्लांट कराना था,
जो स्थिति बना हुआ है, जब आप चुनाव लड़ते हैं, आपकी पत्नी जो पूर्व विधायिका मुन्नी देवी, तो कहीं ना कहीं राकेश ओझा इंडिपेंडेंट चुनाव लड़के आपने देखा जिस तरह, तो एक तो भोजपुरी में कहावत है कि खेलब ना खेले देव खेलवे बिगाड़ दे वाला हाल है। यदि राकेश ओझा को बीजेपी ने टिकट दे दिया और उस समय फिर आप इस तरह का काम करेंगे, तो इस तरह का आखिर कब तक चलता रहेगा? आप लोग इसका निदान क्यों नहीं ढूंढते हैं? तो ऐसी स्थिति में तो फिर बीजेपी को किसी दूसरे को देखना होगा या फिर कुछ ना कुछ नया कर सकती है।
नहीं दिया और आगे मैं भी नहीं दूँगा, क्योंकि मैं अगर उस सारे आरोप का जवाब अगर दूँ तो अंगुली राम पर उठेगी, इसलिए मैं लक्ष्मण बन कर रहना चाहता हूँ।
क्या कहें
जिस तरह से था आगे भी हूँ, और अंगुली अगर उठेगी तो फिर बदनामी मेरे भाई जिसको राम स्वरूप मैंने जाना है उस पर उंगली उठी, इसलिए मैंने किसी भी आरोप का मैंने जवाब नहीं दिया।
कि लक्ष्मण की उपाधि दी जाती थी, वो लक्ष्मण आखिर ये सवाल प्रश्न चिन्ह कहाँ से उत्पन्न हो रहा है? आखिर क्यों उनके ही पुत्र आपके विरोध कर रहे हैं? अभी रामनवमी में देखा गया था आपके।
कि सिंबल भाजपा से सिंबल लेने के लिए हम जहाँ थे वहाँ से चल गए, किसी तरह छिप करके जाना था हम लोगों को। शिवानंद तिवारी जी का उस समय वर्चस्व था, वो हम लोग के पीछे पड़े हुए थे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL और मैं हूं अशोक तिवारी। आज मैं आप लोगों को एक ऐसे शख्स से मिलाने जा रहा हूं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि पूर्व विधायिका मुन्नी देवी के पति हैं मुक्तेश्वर ओझा और भूवर ओझा के नाम से जाने जाते हैं और आजकल लगातार भाई सोशल मीडिया पर एकदम वायरल हो रहे हैं, सुर्खियों में हैं। आ, कहीं ना कहीं किसी हॉस्पिटल में मिलने चले जाते हैं तो लोगों को आ, मदद करने के लिए जाने जाते हैं, या कहीं भी किसी भी तरह की समस्या होती है तो लोग भूवर ओझा को याद करते हैं। सबसे पहले SAMRIDHI NEWS में आपका स्वागत है, कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया है और SAMRIDHI NEWS को भी मैं अपने तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। सब SAMRIDHI NEWS CHANNEL देखने वाले सभी श्रोताओं को भी मैं अपने तरफ से धन्यवाद देता हूँ, खास करके आपको भी धन्यवाद देता हूँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। जानना चाहेंगे चूँकि आजकल तो लगातार आप भाई ट्रेंडिंग में हैं, कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कभी भी किसी को समस्या कोई होती है तो लोग अपने आ, हर कोई अपने खास को खोजता है और उस खास में भूवर ओझा का नाम आता है कि भूवर ओझा की कहीं भी ज़रूरत होती है तो लोग भूवर ओझा को याद करते हैं और आप तत्परता से चाहे बारह बजे रात में चाहे सुबह में जब भी हो आप जाके वो लोग को मदद करते हैं। चाहे वो हॉस्पिटल की बात कर लिया जाए, चूँकि हॉस्पिटल का केस ज़्यादा आ रहा है और उसमें तत्परता आपकी दिखती है तो हॉस्पिटल का चर्चा ज़्यादा होता है। हालांकि आप हर हर मामले में अग्रणी जाने जाते हैं। आ, एक अलग सामाजिक रुझान आपके अंदर इस वक्त देखा जा रहा है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, जहाँ तक इलाज की बात है, मैं इलाज किसी भी व्यक्ति का हो, चाहे वो किसी संप्रदाय का हो, किसी जाति का हो, अपना प्राया का ख्याल किए बगैर मैं सबका जितना संभव हो सकता है जो हमसे संपर्क करता है उसको हम मदद करते हैं और आगे भी करेंगे, जितना हो सकेगा मेरी शक्ति है हम ज़रूर करेंगे। और भी लोग हैं जो भी हमको याद करते हैं सुख में दुख में, हम पूरा कोशिश करते हैं कि उनके हर एक सुख दुख में भागीदार बने और बनते भी हैं और यथासंभव हम कर रहे हैं, आगे भी करेंगे।
अच्छा, जानना चाहेंगे श्री ओझा जी, चूँकि जिस तरह की स्थिति अभी बनी हुई है, आ, इस पे इस परिवेश के भी कहानी या जो भी बातें होगी इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि एक समय था जहाँ पे यदि बात किया जाए विशेश्वर ओझा जी की या फिर भूवर ओझा जी की, तो आप लोगों के नाम से जो अच्छे अच्छे गुंडे तबके के जो लोग थे, कहीं ना कहीं पसीना छूट जाता था आप लोगों के नाम से। लेकिन आजकल देखा जा रहा है कि बिल्कुल ही शालीन स्वभाव के, एकदम बिल्कुल समाज में अपनी रुचि, तमाम चीज़ों को छोड़ छाड़ के एक अलग आप लोगों ने अपना क्षेत्र ही अलग बना दिया है। तो कैसे इस तरह का बदलाव का कारण, इस तरह का बदलाव कैसे हुआ, क्या कहेंगे आप?
देखिए, इसमें कोई बदलाव की बात नहीं है या कभी उस तरह की भय की बात नहीं है। समय के अनुसार सब कुछ होता है। हम लोग ब्राह्मण परिवार में जन्मे हैं और समय के अनुसार शास्त्र और शस्त्र दोनों का ज्ञान होना ज़रूरी है। जब जैसा ज़रूरत हुआ उसका उपयोग हम लोगों ने किया। अभी जो ज़रूरत है उसके अनुसार कर रहे हैं, आगे अगर ज़रूरत होगी तो फिर हम लोग करने के लिए तैयार हैं। इस समय की मांग है, जिस समय उसकी मांग थी उस समय हम लोगों ने उसका उपयोग किया और आज जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, इस दौर में जिस चीज़ की ज़रूरत है उसका हम लोग उपयोग कर रहे हैं और वो हम लोग अपने स्तर से काम कर रहे हैं।
राजनीतिक करियर की शुरुआत कैसे हुई? क्योंकि आप लोग राजनीति से दूर दूर तक कहीं से कोई रिश्ता नहीं था। राजनीति का यदि कहा जाए तो क ख ग कोई पूरे परिवार में कुछ नहीं जानता था। राजनीति में रुझान होना, सामाजिक व्यक्ति बन जाना, लोगों को मदद करना, आखिर ये ये मन में कैसे आया और कब से आप लोगों ने शुरुआत किया, क्या कहेंगे?
देखिए, ये बात सही है कि राजनीतिक हमारे संस्कार में पहले नहीं था, वंशागत नहीं मिला है। मेरे परिवार में कोई राजनीतिक व्यक्ति नहीं था। हम लोग एक किसान परिवार में जन्मे हैं। मेरे पिताजी सामान्य किसान थे और किसान परिवार में हम लोग जन्म दिए। हम लोगों का लालन पालन भी सामान्य परिवेश में हुआ, पढ़ाई भी सामान्य परिवेश में हुआ और राजनीतिक हम लोग का बैकग्राउंड नहीं है। मेरे पिताजी और मेरे बाप दादा कोई हमारे राजनीति में इसके पहले नहीं था। और राजनीति में जहाँ तक आने की बात हुई तो हम आपको बताना चाहते हैं कि सबसे पहले राजनीति की बात 2001 में प्रारंभ हुई।
जब पहली बार 20-25 वर्षों के बाद पंचायती चुनाव जब प्रारंभ हुआ तो 2001 के चुनाव में जब हम लोग गांव पर रहते थे, मेरे बड़े भैया उस समय बोकारो में थे, तो गांव पर हम लोगों ने बैठा और बैठ करके हम लोगों ने तय किया। उसमें हमारे गांव के सभी लोग थे, हमारे दिनेश्वर ओझा जी चाचा लगते हैं वो भी साथ में थे, राम प्रभा ओझा जी बाबा लगते हैं वो भी थे, और हम थे, तीनों आदमी बैठ करके और गांव के लोगों के साथ मीटिंग किए और उसमें तय हुआ, हम लोगों ने तय किया कि राम प्रभा बाबा मुखिया का चुनाव लड़ेंगे और दिनेश्वर ओझा की भाभी पंचायत समिति सदस्य की चुनाव लड़ेंगी और मेरी पत्नी श्रीमती मोनी देवी जी जिला परिषद की सदस्य के रूप में चुनाव लड़ेगी। और राजनीतिक शुरुआत उस समय से हुआ, 2001 से राजनीतिक शुरुआत हुआ। और हम लोग तीनों सीट पर हम लोग चुनाव लड़े और तीनों सीट पर हम लोग विजयी हुए। और ओझवलिया एक छोटा सा ब्राह्मण का गांव है, उस गांव में मुखिया, पंचायत समिति सदस्य और जिला परिषद सदस्य तीनों निर्वाचित हुए। और आगे चल कर के हम लोग ब्लॉक प्रमुख का भी चुनाव लड़े पंचायत समिति के स्तर से, उसमें भी हम लोग विजयी हुए और निर्विरोध वहाँ पर प्रखंड प्रमुख हम लोग मोनी देवी जी, जो दिनेश्वर चाचा की हमारी हमारी चाची लगेंगी, वो उस समय प्रमुख बनी। राजनीतिक शुरुआत 2001 में हम लोग का यहीं से स्टार्ट हुआ और आगे चल कर के कालांतर में 2005 जब आया, जिला परिषद सदस्य थी, उस समय भी जब चुनाव आया, उस समय हमारे यहाँ से विधायक 2005 में शिवानंद तिवारी जी मंत्री थे उस समय लालू जी की सरकार में। तो हम लोगों के मन में आया उस समय भी कि जिला परिषद जब हैं, प्रमुख भी हैं, मुखिया भी हैं, और उस समय हम लोग का कुछ सामाजिक परिवेश ऐसा था कि हम लोगों को प्रताड़ना राजनीतिक रूप से हमारे जो व्यक्तिगत, पारिवारिक और गांव के जो विलेजर्स के जो दुश्मन थे, उनका सपोर्ट राजनीतिक स्तर से शिवानंद तिवारी जी का उस स्तर से मिलता था। हम लोग के भी मन में आया कि क्यों नहीं हम लोग भी चुनाव लड़ें और शिवानंद तिवारी जी हम लोगों के विरोध कर रहे हैं या विरोधी का मदद कर रहे हैं, तो हम स्वयं चुनाव लड़ें और मजबूती के साथ लड़ें कि हम स्वयं उस स्तर से हो जाए कि हमारा विरोध भी करे तो हम लोग स्वयं उसका सामना करने के लिए सक्षम रहे। तो 2005 के चुनाव जब आया तो 2005 के फरवरी के चुनाव में हमारी भाभी शोभा देवी जी को जदयू से टिकट मिला और जदयू से चुनाव लड़ी। दुर्भाग्यवश हम लोग चुनाव हार गए और पुनः चुनाव 2000 अक्टूबर में, 2005 के अक्टूबर में पुनः चुनाव हुआ। उस समय भी हमारी भाभी शोभा देवी जी ही जदयू से नॉमिनेशन की थी, उनके चुनाव प्रचार हम लोग कर रहे थे। लेकिन अब दुर्भाग्य कहिए या अब उसको क्या कहेंगे कि जब एनडीए की उस समय भी सरकार थी, नीतीश जी और भाजपा उस समय एक साथ में हुए थे,
दोनों बार हार गई।
नहीं बता रहे हैं कहानी। तो उस समय जब हुआ तो नॉमिनेशन भी की शोभा देवी जी उस समय, हमारी भाभी उस समय भी नॉमिनेशन जदयू से की थी 2000 अक्टूबर में भी, 2005 के अक्टूबर में भी। लेकिन नॉमिनेशन से एक दिन पहले सीट बंटवारा में कुछ भाजपा और जदयू के बीच में खींचतान हुई, तो वो जदयू का सीट था, जदयू से नॉमिनेशन की थी शोभा देवी जी।
2005 के फरवरी में भी दो हज़ार जदयू से चुनाव लड़ी थी, लेकिन ये नीतीश कुमार जी उस एक शाहपुर के सीट को भाजपा के खाते में दे दिया।
हम्म। अच्छा।
अचानक परिवर्तन एक दिन पहले हुआ, अब आनन फानन में हुआ। फिर हम लोगों ने तय किया, भाजपा से भी बात किया गया, भैया बात किए, सभी लोग बात किए, हम लोग बात किए और बात किए तो भाजपा भी हम लोग पर राजी हो गया कि भाजपा से भी पुनः चुनाव शोभा देवी जी ही लड़ेंगी। और उस समय विपरीत परिस्थिति में भैया बाहर थे और हम यहाँ पर थे, और शोभा देवी जी के सिंबल, भाजपा से सिंबल लेने के लिए हम जहाँ थे वहाँ से चल गए, किसी तरह छिप करके जाना था हम लोगों को।
हम्म हम्म।
शिवानंद तिवारी जी का उस समय वर्चस्व था, वो हम लोग के पीछे पड़े हुए थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन रास्ते में जब हम लोग पहुँचे
हम्म।
तो पता चला कि भाई वहाँ से फ़ोन आया, भाजपा के वरिष्ठ नेता से भैया के पास फ़ोन आया, भैया हमको फ़ोन किए कि एक टेक्निकल अड़चन हो गया है और शोभा देवी जी चार सेट में नॉमिनेशन कर चुकी थी और चार सेट में नॉमिनेशन कर चुकी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसा स्थिति हुआ कि या तो वो रहेंगी तो जदयू से ही रहेंगी और नहीं तो निर्दलीय भी नहीं रह जाएंगी।
हम्म।
अब अगर तीन सेट में भी अगर नॉमिनेशन की रहती तो एक सेट भी बचा रहता तो भाभी ही भाजपा से उम्मीदवार होती।
उम्मीदवार हो।
हम लोगों ने परिवार में ऐसा तय था, हम लोगों ने कोई इस तरह का था नहीं, लेकिन अब कोई ऑप्शन हम लोग के पास में था नहीं। तो लास्ट में तय हुआ तो पार्टी ने पूछा, तब हुआ कि भाई हम लोग लड़ने की स्थिति में उस समय थे नहीं दोनों भाई। तब हुआ कि उस समय भैया बताए कि भाई हमारी भवा है, वो जिला परिषद सदस्य हैं, तो उस पर पार्टी ने एग्री किया और जिला परिषद सदस्य रहते हुए मुन्नी देवी जी को पार्टी ने भाजपा से सिंबल दिया 2005 के अक्टूबर के चुनाव में, और जाकर के हम लोगों ने चुनाव लड़ा और चुनाव में वो विजयी हुई और शिवानंद तिवारी जी को पहली बार परास्त की। उस समय से लेकर के लगातार राजनीतिक सफर हम लोग का शुरू हुआ। 2010 में भी मुन्नी देवी को भाजपा ने टिकट दिया और पुनः वो विजयी हुई। 2015 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने सीटिंग सेट मुन्नी देवी को हटा करके और मेरे बड़े भाई स्वर्गीय विश्वेश्वर ओझा जी को भाजपा ने टिकट दिया और सारे लोगों ने एक साथ हम लोगों ने मिल करके लड़ने के लड़े, लेकिन दुर्भाग्यवश हम लोग चुनाव भैया चुनाव हार गए। यही राजनीतिक स्टार्ट हम लोगों का यहीं से हुआ और आगे जो हो रहा है आपके सामने है। जो आपने पूछा कि राजनीतिक शुरुआत कैसे हुई, तो बैकग्राउंड हम लोग का राजनीतिक नहीं है।
जी।
स्टार्ट हुआ हम लोग के मन में आया, आपने हम लोग अपनी कार्य क्षमता और सामाजिक परिवेश के बदौलत, अपने व्यवहार के बदौलत जिला परिषद से लेकर के विधायक का सफ़र हम लोगों ने तय किया और आज भी उसी सेवा भावना के तहत हम सेवा कर रहे हैं और आगे भी करेंगे।
अच्छा, जानना चाहेंगे चूँकि जिस तरह आपने बताया कहीं ना कहीं जो भी कहा जा सकता है या तो भाग्य का खेला है या फिर चूँकि कहा गया है कि राज तिलक जिसके सिर पे लिखा रहता है उसी को जाता है, कहीं ना कहीं मुन्नी देवी का, लेकिन जिस तरह का चुनाव होते गया, चुनाव की नीतियाँ बदलती गई, नए नए लोग आते गए या कई तरह की नए नए लोग भी जुड़ते गए, स्वर्गीय विशेश्वर ओझा जी के देहांत के बाद राजनीति कुछ दूसरा रूप पकड़ ली और उसके बाद से देखा जा रहा है कि चाहे वो टिकट किसी को भी मिले, किसी को क्या पहली बार ही चुनाव हुआ उनके जाने के बाद और आप ही लोगों को टिकट मिला मुन्नी देवी को ही, इस बार आपके साथ भाग्य ने साथ नहीं दिया, तो ये कहीं ना कहीं जो मनमुटाव कहा जाए या फिर विरोध कहा जाए या जो भी कहा जाए, जो उनके पुत्र राकेश ओझा ने दिखाया, तो इसके पीछे का कारण क्या है?
देखिए, इस बार भी पार्टी के स्तर से और ईश्वर के स्तर से मुन्नी देवी का साथ मिला है। अगर साथ नहीं मिला पार्टी को तो आज के समय में भारत भारतीय जनता पार्टी ने भाजपा का सिंबल मुन्नी देवी को दिया, ये कम बड़ी बात नहीं है। भाजपा मुन्नी देवी के साथ में थी, आज भी हैं और आगे भी रहेगी। भले परिवार मुन्नी देवी का साथ नहीं दिया, मुन्नी देवी का विरोध अगर कोई किया तो परिवार के लोगों ने किया, और मुन्नी देवी को अगर किसी ने हराया तो परिवार के लोगों ने हराया।
नहीं, यही यही जानना चाहेंगे ओझा जी, चूँकि तमाम लोगों के जहन में एक सवाल गुजरा है कि जिस मजबूती के साथ आप दोनों भाई चुनाव लड़ा करते थे, जब विशेश्वर ओझा जी थे उस समय भूवर ओझा की लक्ष्मण की उपाधि दी जाती थी, वो लक्ष्मण आखिर ये सवाल प्रश्न चिन्ह कहाँ से उत्पन्न हो रहा है, आखिर क्यों उनके ही पुत्र आपके विरोध कर रहे हैं? अभी रामनवमी में देखा गया था आपके आपके बेटा, क्या नाम था उनका, वो और दोनों लोग एक साथ दिखे गए, बड़ा अच्छा लग रहा था कि भाई दोनों भाई मिल गए और लग रहा है कि फिर से कुछ नया कुछ होने वाला है। क्योंकि जब जब आप लोग एकजुट होके एकता से आप लोगों ने चुनाव लड़ा तब तब एक अच्छी जीत हासिल की। लेकिन रामनवमी में साथ देखने के बावजूद भी कहीं ना कहीं मनमुटाव अभी भी नजर आ रहा है, क्योंकि अभी जो श्रद्धांजलि सभा थी इस मंच पे आप दिखाई नहीं दिए, न मुन्नी देवी दिखाई दी, आखिर कारण क्या है?
देखिए, जहाँ तक था जो भी हम लोग चुनाव लड़े और जीते, उस समय सारा परिवार पूरा समाज हम लोग एक साथ में थे। हम लोगों ने छोटे चुनाव से लेकर के बड़े चुनाव तक हम लोगों ने लड़े और जीते भी। और इस बार के चुनाव में अब क्या कहा जाए, मुझे पूरा भरोसा है, मुरा मुझे पूरा इतना माने आत्मीय है जो लक्ष्मण की बात कहे, मैं लक्ष्मण पहले भी था और मैं आज भी लक्ष्मण की भूमिका में हूँ। कभी भी जिसकी बात आपने चर्चा की है कि उन्होंने विरोध किया, कई तरह की बात कही, कई तरह के मेरे ऊपर आरोप भी लगे चुनाव के समय में, लेकिन मैंने एक भी आरोप का जवाब सार्वजनिक रूप से नहीं दिया और आगे मैं भी नहीं दूँगा, क्योंकि मैं अगर उस सारे आरोप का जवाब अगर दूँ तो अंगुली राम पर उठेगी, इसलिए मैं लक्ष्मण बन के रहना चाहता हूँ। जिस तरह से था आगे भी हूँ, और अंगुली अगर उठेगी तो फिर बदनामी मेरे भाई जिसको राम स्वरूप मैंने जाना है उस पर उंगली उठी, इसलिए मैंने किसी भी आरोप का मैंने जवाब नहीं दिया। मैंने तो उन्हीं लोगों से कहा जिन लोगों ने आरोप लगाया मेरे ऊपर, मैंने तो कई बार चैनल के माध्यम से कहा, अगर हिम्मत है तो तुम ही इसका जवाब दे दो, प्रमाणित कर दो जनता में, मीडिया में आकर के, जो जो आरोप मेरे ऊपर लगाए हो सारे आरोप का जवाब दे दो।
अच्छा, ऐसा
अगर तुम आरोप साबित कर दोगे उस दिन मैं घोषणा कर दूँगा कि राजनीति से मैं संन्यास ले लूँगा। अगर मेरे ऊपर साबित हो जाएगा जितना आरोप तुम लगाए हो, अगर एक भी आरोप मेरे ऊपर साबित हो जाएगा तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूँगा।
अच्छा ओझा जी, क्या आपको नहीं लगता है कि आप दोनों की लड़ाई में आ, कोई दूसरा चेहरा आने का संकेत शाहपुर विधानसभा में इस तरह का कुछ हो सकता है?
देखिए, राजनीति संभावनाओं का खेल है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसे इनकार नहीं किया जा सकता है। लेकिन जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी से 2001 से जब से मुन्नी देवी भारतीय जनता पार्टी में हैं, वो कभी भी भारतीय जनता पार्टी से उधर उधर नहीं गई हैं। भारतीय जनता पार्टी में वो थी, आज भी हैं और आगे भी रहेंगी। और भारतीय जनता पार्टी ने जो जिम्मेवारी दी है उसको उन्होंने निर्वहन किया है, ईमानदारी पूर्वक निर्वहन किया है, आज भी कर रही हैं, हम भी कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। और भारतीय जनता पार्टी आगे जो निर्णय लेगा हम लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ में हैं, अलग नहीं है।
अच्छा, चूँकि जिस तरह देखा जा रहा है कहीं ना कहीं आप लोगों का अलगाव एक अलग दूरी बना रहा है, आप लोग एकजुट रहते हैं तो एक अलग मैसेज आता है। शाहपुर विधानसभा बिल्कुल ही बिखेर गया है, ख़ास तौर पे यदि बीजेपी की बात करें, हम भाजपा की बात करें तो भाजपा आप ही लोगों के परिवार को टिकट शुरू से ही देती आ रही है, चाहे वो आपकी भाभी को टिकट दी हो, भैया को, चाहे आपको, आपकी पत्नी को। लेकिन अभी जो स्थिति बना हुआ है, जब आप चुनाव लड़ते हैं, आपकी पत्नी जो पूर्व विधायिका मुन्नी देवी, तो कहीं ना कहीं राकेश ओझा इंडिपेंडेंट चुनाव लड़के आपने देखा जिस तरह, तो एक तो भोजपुरी में कहावत है कि खेलब ना खेले देव खेलवे बिगाड़ दे वाला हाल है। यदि राकेश ओझा को बीजेपी ने टिकट दे दिया और उस समय फिर आप इस तरह का काम करेंगे तो इस तरह का आखिर कब तक चलता रहेगा? आप लोग इसका निदान क्यों नहीं ढूंढते हैं? तो ऐसी स्थिति में तो फिर बीजेपी को किसी दूसरे को देखना होगा या फिर कुछ ना कुछ नया कर सकती है। क्या कहेंगे आप?
देखिए, जहाँ तक टिकट का सवाल है तो भारतीय जनता पार्टी कभी भी भारतीय जनता पार्टी में रह कर के भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के हराने वाले को कभी टिकट नहीं देगी। अगर ये कोई मन में पाल के बैठा है तो उसको मन से निकाल दें।
अगर चुनाव यहाँ से भारतीय जनता पार्टी से अगर चुनाव लड़े हैं तो भारतीय जनता पार्टी से पहले भी लोग लड़े हैं, शंभू मिश्रा जी भी चुनाव लड़े हैं, लेकिन अगर जीत का सेहरा किसी को अगर बंधा है पहली बार तो मुनि देवी के सेहरा बंधा है। और शाहपुर में पहली बार अगर किसी ने कमल खिलाया तो मुनि देवी जी ने खिलाया, उसके बाद अभी दो बार से कमल खिला नहीं है। और ये मेरे परिवार में दो लोगों को इसका सम्मान टिकट लेने का मिला है, स्वर्गीय विश्वेश्वर ओझा जी को और मुनि देवी को। इसके बाद किसी को टिकट नहीं मिला है, सिंबल नहीं मिला है। और निर्दलीय लड़ने के लिए तो सभी लोग स्वतंत्र हैं, आप भी लड़ सकते हैं, हम भी लड़ सकते हैं, किसी को कोई रोक सकता है थोड़े, लड़ने वाला कभी भी लड़ सकता है। लेकिन हम लोग भारतीय जनता पार्टी के सिपाही हैं और भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़े हैं और आज भी आने वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के चुनाव पर मुनि देवी चुनाव ही लड़ेंगी शाहपुर से, ये तय है।
आगे के आगे की रणनीति की यदि हम चर्चा करें, आगे की रणनीति के बारे में बात करें तो जननायक के रूप में उभरे हुए भूवर ओझा, जो आज के भूवर ओझा है, जो लोगों के मसीहा के रूप में जाने जा रहे हैं, चुनाव भले लोग साथ दे या ना दे, इसके बावजूद भी आप लोगों के घर जाना, किसी भी तरह के दुख सुख में उनका पुछार करना या फिर उनके मदद करने के लिए जाने जाते हैं, एक अलग स्वरूप आपका देखने को मिल रहा है। तो आगे आपने क्या रणनीति बनाई, आपने क्या सोचा है?
देखिए, जहाँ तक ये सेवा भावना जो है, और आपको बताना चाहते हैं, जिस चुनाव में पहली बार मुनि देवी ने 2020 के चुनाव में हार का सामना किया है, उस समय की स्थिति कुछ अलग थी, आप भी देखे होंगे। वैसा कौन सा चुनाव है जिसमें जिसके परिवार के लोगों ने विरोध किया, जिसके सगे संबंधी ने विरोध किया, पार्टी के बहुत सारे लोगों ने भी इसमें सहयोग नहीं किया, उसके बावजूद भी मुनि देवी मैदान में डटी रही और आज भी हम पार्टी में डटे हुए हैं और पार्टी का कार्य के साथ साथ सामाजिक कार्य भी हम कर रहे हैं। और सामाजिक कार्य का जो मेरा दायरा है, चुनाव जो हार जाता है लोग घर बैठ जाता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि 2020 चुनाव हारने के बाद मैंने दृढ़ता के साथ, दोगुनी शक्ति के साथ मैं समाज सेवा में लगा हूं, जो आपके सामने दिखाई दे रहा है। मैंने आज किसी पद पर, संवैधानिक पद पर नहीं रहते हुए जो हम कार्य कर रहे हैं, शायद ही कोई सांसद और विधायक कर रहे होंगे, आप देख रहे होंगे। और मेरे में ये कोई भावना नहीं है। मेरे, हमने तो ऐसे लोगों का इलाज कराया, वैसे लोगों को सहायता अनुदान दिलवाया, जो मैंने 2020 में मेरे फ्रंट पर आकर के हमको विरोध किया, उन लोगों को भी मदद किया। वैसे कैसे चेहरे, मन कितने चेहरे हैं जो बताएंगे, तो उसमें उनके भी सगे संबंधी हैं जो चुनाव लड़ी थी मेरी भाभी, उनके खास के रिश्तेदार को भी मैंने इलाज कराया और उसको पाँच लाख रुपया अनुदान मंगल पांडे जी से मिल करके हमने दिलवाया। बोन मैरो का ट्रांसप्लांट कराना था, वो दोघरा के रहने वाला लड़का है। कई ऐसे लोग हैं जो उनके उस समय चुनाव के समय में हमारे विरोध में खड़े थे और उनके साथ में खड़े थे, उनको हमने चुनाव में मदद किया। मेरे और हम अपनी सेवा भावना को जानते हैं और आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहते हैं कि 2020 चुनाव हारने के बाद अभी तक लगभग एक करोड़ रुपया हमने अनुदान मरीजों को इलाज के लिए दिलवाया है, उसका सारी सूची है मेरे पास में। उसको भी विधिवत आपके चैनल के माध्यम से मैं एक दिन जारी करूंगा, नाम पता के साथ में किस किस व्यक्ति को कितना हमने अनुदान दिलवाया है। और हजारों लोगों को मैंने आईजीएमएस और एम्स में जाकर के रात के 12 बजे से लेकर दिन के 12 बजे तक हमने जाते हैं और जिसको सीट नहीं मिलता हम आग्रह करके उन्होंने विनय करके वहाँ बेड भी दिलवाते हैं और यथाशक्ति होता है उसको मदद भी करते हैं। और छोटे छोटे जो भी हमारे जैसे आरे के भी, आरा शहर में भी कई डॉक्टर हैं, पटना में भी जो है प्राइवेट क्लिनिक चलाते हैं, प्राइवेट अस्पताल नर्सिंग होम चलाते हैं, वहाँ भी अगर हमारे मरीज भर्ती हैं, अगर ऑपरेशन होता है, इलाज होता है, वहाँ भी जा कर के आग्रह करके हम पाँच दस हज़ार रुपये उन लोगों को कम कराते हैं। तो ये मेरी सेवा भावना है, इसमें कोई राजनीति नहीं है। राजनीति से हट करके ये सेवा नीति से हम काम कर रहे हैं, लोगों की सेवा करते हैं। आगे आने वाले समय में यही सेवा हमारी मेवा में बदलेगा, मुझे पूर्ण विश्वास है। हम इसे सेवा के साथ काम कर रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आप देख रहे थे भूवर ओझा हैं, हालांकि मुक्तेश्वर ओझा नाम है इनका, भूवर ओझा के नाम से जाने जाते हैं। एक अलग हटके, एक अलग विश्वास इनके अंदर जिस तरह दिख रहा है, एक अटूट विश्वास जो इनकर जो इनके अंदर दिख रहा है, वाकई कहीं ना कहीं एक मैसेज दे रहा है कि शाहपुर विधानसभा में कुछ अलग और कुछ हट के होने वाला है। देखिए, इनका कहना है कि चुनाव हारने के बावजूद भी, कहना क्या है दिख भी रहा है, चुनाव हारने के बाद भी जिस आत्मविश्वास के साथ ये लोगों के बीच हैं, जिस आत्मविश्वास के साथ लोगों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं, वाकई लाजवाब है। क्योंकि इनका मानना है कि यदि हम चुनाव हारे हैं तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर कमी रही होगी और उस कमी को दूर करने के लिए लगातार ये निरंतर अपने शाहपुर विधानसभा के तमाम लोगों को साथ देने के लिए एकदम एकजुट होके अपने लोगों के साथ हर किसी के एक एक हर घर का मैसेज लेते हैं कि इनके यहाँ कोई परेशानी तो नहीं है किसी को। चूँकि इस तरह का चर्चा हुआ तो हमें लगा कि नहीं, इनसे बात करनी चाहिए और तमाम जो सवाल उमड़ रहे हैं लोगों के जहन में, मुझे लगा कि नहीं, ये सब इनसे पूछना चाहिए। संजोग से हमारी मुलाकात हो गई। अब देखना यह है कि शाहपुर विधानसभा में अब की बार क्या होने वाला है। चूँकि एक अलग सोसाइटी का निर्माण ये खुद से कर रहे हैं, अपने व्यवहार की बदौलत एक अलग समाज बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन परिणाम तो समय बताएगा और समय क्या कहेगा इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। लगातार खबरों के साथ बने रहिए। फिर कभी मुलाकात होती है तो बहुत सारे राज खुलेंगे। धन्यवाद, थैंक यू.